हेलो दोस्त, पतझड़ हुए बिना, पतझड़ हुए बिना पेड़ों पर नए पत्ते नहीं आते। पतझड़ हुए बिना पेड़ों पर नए पत्ते नहीं आते और कठिनाई और संघर्ष सहे बिना, कठिनाई और संघर्ष सहे बिना अच्छे दिन नहीं आते। क्योंकि यह दोस्त दुनिया का यह असूल है कि जो इंसान जितना कठिनाई और संघर्ष आता है उसकी एक दिन भी आती है, वह दिन ऐसा एक मुकाम लेकर आती है ना कि सारा दुनिया उसके पीछे रह जाती है और वह व्यक्ति आगे निकल जाता है। चलिए, मैं आप ही लोग का दोस्त Rk Tyagi, आप ही लोग का अपना ही चैनल champaran study center में मैं स्वागत करता हूं। चलिए, आज मैं जो ट्रिक लेकर आया हूं वो एक दमदार और शानदार ट्रिक होगा, जो आप लोगों को यह वीडियो इतनी अच्छी लगेगी ना कि आप लोग इसको देखकर आश्चर्यचकित रह जाएंगे। क्योंकि जो आज का वीडियो है वह नाइन से बनी हुई संख्या का आज वीडियो है, जो आप लोगों को हम इसका बेसिक से लेकर पूरा मतलब क्या बोलते हैं इसका पूरा ट्रिक भी सिखाएंगे। चलिए बिना टाइम गंवाए हम इस वीडियो को चालू करते हैं। देखिए दोस्त, आज जो हम चालू करने वाले हैं वह क्या है, ध्यान से देखिएगा। हम यहाँ पे कुछ बेसिकली बातें बताना चाहते हैं, वह आप लोग ध्यान से देखिएगा। यहाँ लिखते हैं हम नाइन, ठीक है, यहाँ पे हो जाएगा क्या एट, यहाँ पे हो जाएगी जीरो, यहाँ पे हो जाएंगे वन। अब इसको लिखने का हमको मतलब क्या था, इसको लिखने से बहुत सारा मतलब है दोस्त, ठीक है ना, इसीलिए हम लिख रहे हैं। अब इनमें क्या क्या कहानियां हैं थोड़ा सा आ जाइए मेरे साथ। देखिए इसमें क्या क्या कहानी है यह हम थोड़ा सा आपको देखिए। जो हम नाइन का जो वर्ग करेंगे यानी नाइन का वर्ग सीखेंगे, उसमें क्या होगा कि यह नाइन यह हमेशा क्या रहेगा, आपको वेरिएबल रहेगा। वेरिएबल का मतलब होता है परिवर्तनशील, यानी इसको हम क्या रखेंगे, वेरिएबल रखेंगे, वेरिएबल यानी यह परिवर्तनशील रहेगा, आई रहेगा कांस्टेंट, कांस्टेंट। फिर यह क्या रहेगा, यह रहेगा वेरिएबल, वेरिएबल। फिर यह रहेगा क्या आपका कांस्टेंट, कांस्टेंट, यानी यह वेरिएबल रहेगा, यह आपका कांस्टेंट रहेगा, और फिर आपका यह वेरिएबल रहेगा, और यह आपका कांस्टेंट रहेगा।
अब चलिए हम इसको सीखते हैं कैसे कि यह हम क्यों लिखे हैं, यह लिखने का मेरा वजह क्या है। देखिए इसको लिखने से आपको एक फ़ायदा होगा ना कि आप इसको सीख जाएंगे कि कैसे यह वेरिएबल होता है, कैसे कांस्टेंट होता है। अब यहाँ पे हम एक चालू कर दिए, देखिए यहाँ पर आपके सामने हमने कह दिया कि इसका वर्ग, यानी हम लोग क्या सीख रहे हैं, यानी Square यानी वर्ग, यानी इसको हम कैसे करते हैं ध्यान से देखिएगा। यानी आपको कह दिए कि हम यानी दो अंक में, यह नाइन नाइन दो अंक में है, इसको आपको क्या करनी है, वर्ग करनी है। अब कैसे कीजिएगा ध्यान से सुनिएगा, एक बार सिखा देते हैं आपको, उसके बाद कुछ नहीं। देखिए जो वेरिएबल है यानी नाइन की संख्या हमेशा बढ़ती घटती रहेगी, आठ जो है आठ है ना, ये कांस्टेंट रहेगा, ये कभी बढ़ेगा नहीं। आठ एक है तो आठ हमेशा एक ही रहेगा। फिर जीरो की संख्या क्या होगी, बढ़ती घटती रहेगी, ये भी बढ़ती घटती रहेगी। फिर वन क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, ये भी आपका स्थिर रहेगा, यानी आप इसमें कोई छेड़खानी नहीं कर सकते हैं। अब ध्यान से देखिए कैसे, यहाँ पे कितना नौ है, दो गो नौ है, बस एक हमको संख्या इसमें से कम करके क्या करनी है, लिख देनी है। यानी कितना लिखना है, देखो यहाँ पे नाइन का नाइन लिखेंगे, ठीक है, जितना नौ रहेगा, जैसे दो गो नौ है तो हमको उसमें से एक कम करके लिखनी है, तो एक कम करके लिखे तो कितना होगा, एक नौ होगा। अब देखिए इसके बाद क्या लिखना है, आठ, तो आठ है यहाँ पे एक, क्योंकि कांस्टेंट है ये तो हमेशा लिखाएगा, ठीक है ना। आज देखिए जितना नाइन होगा उतना ही आपका यह वेरिएबल, देखिए जीरो भी वेरिएबल है, ये भी बदलने वाला है ना, तो ये भी क्या होगा, जीरो हो जाएगा। और यहाँ पे कांस्टेंट क्या है, एक है, एक हो जाएगा। फिर देखिए आपका हो गया। आपका यह कैसे, या देखिए अब तेजी में हम आते हैं, यहाँ पे आपके सामने देखिएगा अब तीन अंक। अब सोचिए इसमें तीन अंक है तो क्या करेंगे, बोले हैं ना एक नाइन हमको कम करके लिखना है, यानी ये वेरिएबल ही बदलता रहेगा, तो यानी क्या होगा, नाइन दो को लिख देंगे, ठीक है ना। आज आ, उसके बाद में एक नाइन की जगह पर क्या लिखेंगे हम, आठ लिख देंगे, आज जितना नाइन उतना ही आपका जीरो रहेगा, ठीक है, और उसके बाद में एक, बस हो गई आपकी कहानी, हो गई दोस्त, हो गई। देखिए बस यही करनी है आपको, कुछ नहीं। एक और आते हैं, देखिए यहाँ पे चार का लेते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिए चार गो है ना, तो यहाँ पे हम तीन गो लिख लेंगे, ठीक है ना। फिर एक एक इसके जगह पर हम आठ लिखेंगे, आज जितना नौ उतना ही जीरो, आ एक को एक, बस हो गई, कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत होनी चाहिए। तो इस तरह से आप नाइन की जो संख्या बनी है उससे आप कर सकते हैं, इसमें कोई डाउटफुल नहीं है। आप यह शानदार और दमदार तरीका आप कहीं भी देखिए, यह जो बेसिक चीज़ें होती है यह हर एग्जाम में, यानी जहाँ भी आपको देखिए सारा एग्जाम में क्वेश्चन करने के लिए कुछ आपको जड़ यानी मजबूत होनी चाहिए। वह क्यों? क्योंकि जितने भी कॉन्सेप्ट या तरीका हम आपको दे रहे हैं, अभी, अभी बेसिक चीज़ों की अभी पढ़ाई करा रहे हैं, उसको आप पूरा तगड़ा रखते हैं तो हम जितना चैप्टर टू चैप्टर चलेंगे वहाँ पे आपको बहुत फ़ायदा पुएगा। तो इसलिए कहते हैं कि आप इनको सारा को एक नोट्स बनाइए और उस नोट्स को आप हमेशा अपने पास रखिएगा, क्योंकि एग्जाम के समय में यह बहुत काम आएगी, ठीक है ना। तो चलिए अब आप सीख गए होंगे, हम आशा रखते हैं कि आपने आप इस तरह से आप कोई भी कर सकते हैं। एक और आ जाते हैं आपके सामने, हम कर कर दिखा देते हैं। चलिए मान लेते हैं कि हमको नौ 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 कितना हो गया। अब जितना हो आपको कोई दिक्कत नहीं, बस करने क्या गिन लीजिए कितना है नौ, एक दो तीन चार पाँच छः, बस छः है तो एक कम करके लिखेंगे, पाँच को नौ लिखेंगे, यानी एक दो तीन चार पाँच, पाँच हो गया। अब एक के जगह पे क्या लिखेंगे आठ, और जितना नौ उतना ही जीरो, तो पाँच को आप क्या कीजिएगा जीरो, चार एक पाँच, आई एक लास्ट में, बस हो गई आपकी कहानी, हो गई दोस्त, हो गई। तो इस तरह से आप नाइन का आप वर्ग सीख लीजिए होंगे, मैं विश्वास रखता हूँ, आशा रखता हूँ कि आपने यह आपको यह अच्छा लगा होगा, ठीक है ना। यदि आपको यह अच्छा लगी है वीडियो तो कमेंट और शेयर करना ना भूलेंगे। चलिए अब इसी पे एक और दमदार और शानदार तरीका आपके सामने हम लेकर आते हैं। यदि नाइन के बगल में अगर पाँच रहे तो ऐसी संख्या को हम कैसे करेंगे, ठीक है ना। बस इसी कॉन्सेप्ट पर वो भी है, बस आते हैं, चलिए इसको मिटाते हैं, ओके। चलिए दोस्तों अब देखिए यहाँ पे हम क्या करते हैं, यदि हमको मान के चलिए नाइन है, यहाँ पे फाइव है, ठीक है, तो एक छोटी सी पल इसको देखो, अब यहाँ पे एक छोटा सा लेते हैं, देखिए नाइन फाइव। अब यहाँ पे सोचिए एक बात, हम क्या बताना चाहते हैं, आप क्या कीजिएगा, ठीक है ना। यदि ऐसे अगर जो भी आपका रहे उसमें बड़ी आसानी से आप कर सकते हैं। देखिए जितना नौ रहे उतना आप नौ लिखिए और उतना ही आपको जीरो लिखना है, और लास्ट में संख्या क्या करना है कि उतना लिख देना है, बस हो गई, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। यानी आप इसको इतना कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगा। यहाँ पे देखिए कितना होगा, नौ दो है तो नौ दो को लिख दीजिए, कितना नौ दो को तो दो को जीरो लिख दीजिए, पचास पच्चीस हो गई, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। यह है ट्रिक, शानदार और दमदार, ठीक है ना। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। एक और लेते हैं, देखिए यहाँ पे पाँच, अब इसको कहिए कितना टाइम लगेगा, बहुत, अरे चंद सेकेंड में। देखिए कितना है, चार गो है तो चार गो आप नाइन लिख लीजिए और चार गो आप जीरो लिख दीजिए, ठीक है ना। इसको पाँचा पच्चीस कर दीजिए, हो गई, कोई दिक्कत है नहीं होनी चाहिए। इस तरह से आप एक और ले लीजिए, कितना है पाँच, छः गो है ना, तो आप छः यहाँ पे छः इतना को हमको वर्क करना है। यहाँ पे आप क्या कर लीजिएगा, तीन और तीन छः, पाँच छः, आ इतना ही आपको जीरो देना है, तीन गो चार गो पाँच गो छः गो। आ इसको आप क्या करना है, यहाँ पे लास्ट में पच्चीस। इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, इसका तेजी से यानी आप स्क्वायर इसका कर सकते हैं। हमको ऐसा लगा होगा, विश्वास मुझे है, ठीक है ना, कि यह वीडियो आपको बिल्कुल समझ में आई होगी, ठीक है ना। यदि अगर यह वीडियो आपको समझ में आई होगी, ठीक है ना, तो मैं आप ही का दोस्त Rk Tyagi. इस वीडियो को इतना आप शेयर कीजिए, इतना मतलब सब्सक्राइब करके लोगों के पास शेयर कीजिए कि यह वीडियो वायरल हो जाए, ठीक है ना। मैं आशा रखता हूँ, विश्वास रखता हूँ, और कमेंट और शेयर करना ना भूलें, ठीक है ना। मैं एक अगला वीडियो के लिए वेट कीजिए। जय हिंद।